मारवाड़ी business में क्यों फेल नहीं होता? क्योंकि मारवाड़ी business की पूरे विश्व में जितनी भी कंपनीज हैं, हर कंपनी को ऐसे लोग चाहिए जो business का ना एक नियम है, लेकिन बहुत सारे लोगों को अधूरा नियम पता होता है। वो लोग कहते हैं कई इंडस्ट्रीज तो ऐसी सैचुरेशन पर आ चुकी हैं, मतलब अब वो बंद होने की कगार पर हैं। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom, pan India. दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक्सपोर्ट करती है और आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी एंड डीलरशिप शोरूम है। एक बहुत बड़ा प्रश्न एक युवा के मन में होता है और शायद आपके मन में भी होगा, इसीलिए आपने इस video पर क्लिक किया है। How to start business without money, क्या ऐसा संभव है कि बिना पैसे के भी business शुरू कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल सही पढ़ा है आपने और यही बात मैं यहां पर प्रूव करने वाला हूं कि बिना पैसे के भी business शुरू किया जा सकता है, बशर्ते आपके मन में जोश, जज्बा और जुनून हो कि यस मुझे business करना है और किस इंडस्ट्री में करना है, इस विषय पर भी हम बात करने वाले हैं। तो आज हम बात करेंगे how to start business without money, बिना पैसे के business कैसे शुरू करें। तो सबसे पहले एक बात को अच्छे से समझ लीजिएगा कि आप जब business शुरू करना चाहते हैं ना, तो आपको कुछ चीज़ों पर रिसर्च करना होगा, कुछ चीज़ें एक्सप्लोर करनी होगी, ताकि आप ये डिसाइड कर लें कि आपने जो इंडस्ट्री का चयन किया है ना, वो बहुत बढ़िया इंडस्ट्री है और इस इंडस्ट्री में ही आप काम करना चाहते हैं। कई बार क्या होता है, हम पैसा कमाने की चाहत में ना ऐसी इंडस्ट्री में घुस जाते हैं जिस इंडस्ट्री में काम करने का हमारा मन नहीं होता और कुछ ही समय बाद हम फेल होकर वहाँ से बाहर निकल जाते हैं। इसलिए सबसे पहले एक्सप्लोर करें एंड रिसर्च करें क्या कि आपकी हॉबी क्या है, आप किस तरह के काम को पसंद करते हैं। कुछ लोग एग्रीकल्चरल बेस्ड business पसंद करते हैं, कुछ लोग लाइफस्टाइल, कुछ लोग नेसेसिटी बेस्ड, कुछ लोग एफएमसीजी बेस्ड। तो पहले ये तो डिसाइड करें कि आपकी हॉबी क्या है, आप किस तरह के business में जाना चाहते हैं। उसके बाद टेस्ट एंड प्रेफरेंस, आपका टेस्ट एंड प्रेफरेंस क्या है। हॉबी तो आपने डिसाइड कर ली, पर कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें जिसको आप प्राथमिकता देना चाहते हैं, किस तरह का व्यापार आप चुनना चाहते हैं। उसके बाद ट्रेंड इन मार्केट, आप देखें कि जिस इंडस्ट्री का चयन आपने किया है ना, उसका मार्केट में कैसा ट्रेंड है, वो अप गोइंग ट्रेंड है, डाउन गोइंग ट्रेंड है, या एक सैचुरेशन पर आ चुका है, या भविष्य में वो business चलने की संभावना ही नहीं है। तो सबसे पहले ट्रेंड जरूर चेक कर लें। फॉर एग्जाम्पल, आपने सोचा चलो यार आरओ का business करते हैं और आपको पता है आरओ आज एक कॉमन चीज़ हो चुकी है। आपको लगा इन्वर्टर का business करते हैं तो इन्वर्टर का business कॉमन हो चुका है। आपको लगा ईवी इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल का business करते हैं तो यस ये अपकमिंग इंडस्ट्री है। आपको लगा सोलर पावर का business करते हैं, यस ये अपकमिंग इंडस्ट्री है। तो ये ज़रूर देखें कि मार्केट में किस तरह का ट्रेंड है और लोग नए तरह के प्रोडक्ट को कितना स्वीकार कर रहे हैं और कितना ट्रेंड वो मार्केट में आगे बढ़ने की संभावना है, ये ज़रूर चेक करें। उसके बाद ये देखें कि उस business में लेवल ऑफ कंपटीशन कितना है। फ्रेंड्स, क्या होता है, हर इंडस्ट्री में ना कंपटीशन तो होता है, पर कुछ इंडस्ट्री ऐसी होती है जिसमें कंपटीशन का लेवल बहुत हाई होता है और किसी किसी इंडस्ट्री में कंपटीशन का लेवल लो होता है। क्यों? क्योंकि बहुत सारी इंडस्ट्री ऐसी होती हैं जहां रेशियो ऑफ प्रॉफिट बहुत कम होता है, जिसकी वजह से लोग उस इंडस्ट्री में घुसना नहीं चाहते, या वो इंडस्ट्री अप ट्रेंड की इंडस्ट्री नहीं होती कि भविष्य में आगे बढ़ेगी, इसलिए भी लोग उस इंडस्ट्री में नहीं घुसते हैं। तो आप ये ज़रूर चेक कर लें कि जो business आप करना चाहते हैं उस इंडस्ट्री में कितना कंपटीशन है। साथ साथ लेवल ऑफ investment, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि मान लीजिए आपने ऐसी इंडस्ट्री का चयन कर लिया जिसमें कंपटीशन भी कम है, ग्रोथ पॉसिबिलिटी भी बहुत अधिक है, लेकिन उस इंडस्ट्री को एस्टेब्लिश करने में ना करोड़ों रुपए का investment है और आपके पास अभी इतनी संभावनाएं नहीं है। तो ऐसे में आप investment ना होने के कारण सारी नॉलेज ग्रैब करने के बाद भी आप उस इंडस्ट्री में घुसेंगे ही नहीं, क्योंकि उस इंडस्ट्री में लेवल ऑफ investment बहुत हाई है। नेक्स्ट, प्रॉफिट रेशियो, ये भी चेक करें। कई बार क्या होता है कि एक इंडस्ट्री में investment बहुत ज़्यादा लगेगा, कॉम्पिटिशन भी है, फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी भी है, लेकिन प्रॉफिट रेशियो बहुत छोटा है। तो ऐसे में बहुत लंबा समय लग जाता है उस इंडस्ट्री में अपने पैर जमाने के लिए। इसलिए ये ज़रूर चेक करें कि उस प्रोडक्ट में या उस सर्विस में प्रॉफिट रेशियो कितना है। साथ साथ फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी क्या है। कई इंडस्ट्रीज तो ऐसी सैचुरेशन पर आ चुकी हैं, मतलब अब वो बंद होने की कगार पर हैं। तो ऐसे में ज़रूर चेक कर लें कि जिस इंडस्ट्री में आप काम करना चाहते हैं उसकी फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी क्या है। अब आप सोचेंगे सारा कुछ पता कैसे चलेगा। फ्रेंड्स, आज इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी का युग है। आपके पास मोबाइल फ़ोन है, आपके पास एक स्मार्टफोन है, जिसमें गूगल के ज़रिए, रिसर्चेज के ज़रिए, सर्चेज के ज़रिए, आर्टिकल्स के ज़रिए, वीडियोस के ज़रिए, ट्रेंड्स के ज़रिए आप बहुत सारी चीज़ों को जान सकते हैं और ये समझ सकते हैं कि यस, क्या भविष्य में ये चीज़ आगे बढ़ने वाली है या नहीं, इसमें प्रॉफिट रेशो क्या है, investment क्या है। जब ये सारा रिसर्च आप कर लेना तो समझ लीजिए आपने ये डिसाइड कर लिया कि मुझे किस इंडस्ट्री में जाना है। और जब एक बार आप ये डिसाइड कर लें कि आपको किस इंडस्ट्री में जाना है, किस तरह के प्रोडक्ट्स या किस तरह की सर्विसेज में डील करना है, तो उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है गेट नॉलेज और experience in the same industry. आप जिस इंडस्ट्री में काम करना चाहते हैं ना, उसकी नॉलेज ग्रैब करें, उसमें एक्सपीरियंस ग्रैब करें। और नॉलेज ग्रैब करने के लिए कई बार ऐसा होता है कि हमें प्रैक्टिकल नॉलेज करनी होती है, उस इंडस्ट्री में जाके नॉलेज करनी होती है। पर कोई भी इंडस्ट्री, कोई भी बिजनेस ओनर, कोई भी प्रोफेशनल आपको अपने साथ जोड़ेगा नहीं अगर उसको ये संभावना पता लग जाए कि आप ऐसा भविष्य में business करने वाले हैं। तो ज़रूरत क्या है, सबसे पहले इंडस्ट्री का चयन करने के बाद उसमें नॉलेज ग्रैब करें और इंटरनेट के माध्यम से आप बहुत सारी नॉलेज ग्रैब कर सकते हैं, पर प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए आपको काम करना होगा। तो ऐसी इंडस्ट्री में आप जॉब करना शुरू कर दें। वो कहते हैं मारवाड़ी business में क्यों फेल नहीं होता, क्योंकि मारवाड़ी business की ऐसी टेक्निक यूज़ करता है जिसमें कभी फेल होने की संभावना ही नहीं होती। वो सबसे पहले चयन करता है कौन सी इंडस्ट्री में जाना है, और जिस इंडस्ट्री में business करने का मन होता है ना, उसी इंडस्ट्री में जॉब करना शुरू करता है। और जॉब करने के बाद जब एक्सपीरियंस हो जाता है, बहुत बार नेटवर्क उसका बन जाता है, तो वहाँ से स्विच ओवर करके या तो पार्ट टाइम जॉब करता है साथ साथ, या फिर फुल टाइम उस business को करना शुरू कर देता है as a trader, as a investor या as a freelancer, as a commission agent. और जब business बहुत अच्छा जनरेट हो जाता है, फिर इंडस्ट्री में डीपली जंप मार देता है। तो करना क्या है, सबसे पहले आप उस इंडस्ट्री में जॉब करें या work as a part time. आपको लगता है आप अपने घर परिवार को चलाने के लिए कहीं ऑलरेडी Business कर रहे हैं या जॉब कर रहे हैं, किसी अलग इनकम प्रोफाइल में आप हैं, तो आप उसमें पार्ट टाइम जॉब भी कर सकते हैं। पार्ट टाइम जॉब में भी ना आपको बहुत सारी नॉलेज मिल जाती है। उसके बाद क्या करें, जब आपको जॉब से या पार्ट टाइम जॉब से अच्छी नॉलेज ग्रैब आप कर लें तो उसी इंडस्ट्री में एज अ फ्रीलांसर काम करना शुरू कर दें। दोस्तों ध्यान रखिएगा, पूरे विश्व में जितनी भी कंपनीज हैं, हर कंपनी को ऐसे लोग चाहिए जो उनके लिए sales का काम कर सकें। अब आप फ्रीलांसर उनके लिए काम कर रहे हैं तो इसका मतलब आप कोई सैलरी चार्ज नहीं कर रहे, आप केवल काम होने पर ही अपना कमीशन चार्ज करेंगे या प्रॉफिट चार्ज करेंगे। तो ऐसे लोगों का वेलकम हर इंडस्ट्री करती है। तो एज ए फ्रीलांसर काम करें और उसके बाद वर्क ऑन कमीशन बेसिस, आप कमीशन बेसिस पर भी किसी भी इंडस्ट्री के साथ टाई अप करके काम शुरू कर सकते हैं। और एक बार जब कमीशन से आपकी इनकम अच्छे से शुरू हो जाए तो और आप ये डिसाइड कर लें कि यही वो राइट इंडस्ट्री है जिसमें मैं जाना चाहता हूँ, Business करना चाहता हूँ, then start business with low investment. जो आपने सारा प्रॉफिट कमाया या आपने जो कमीशन से पैसा कमाया, जो छोटी सी investment आपने कमाई या आपके पास किसी तरह की सेविंग है, उसका इस्तेमाल करके उस इंडस्ट्री में कदम रखें। कमीशन एजेंट के साथ साथ, एसोसिएट पार्टनर के साथ साथ आप एज ए ट्रेडर भी उस Business को शुरू कर सकते हैं। और जब आपके पास sales वॉल्यूम अधिक होगा तो सारे के सारे मैन्युफैक्चरर, सारे के सारे सर्विस प्रोवाइडर आपके सामने हाथ जोड़कर खड़े होंगे कि सर आप हमें बताएं हम आपकी क्या ज़रूरतों को पूरा कर सकते हैं और कैसे आपसे sales ले सकते हैं, कैसे आपके साथ Business कर सकते हैं। और जब sales वॉल्यूम बहुत अच्छा हो जाए ना तो सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है कि उस Business को हम ग्रो करें। कैसे? जो भी पैसा आप अपने Business से कमाएं उसका 80% अपने Business में री इन्वेस्ट करें। जब आप री इन्वेस्ट करेंगे तो आपके Business की ग्रोथ होगी और Business की ग्रोथ ही आपको जीवन में सफलता दिलाएगी। उसके बाद <clears throat> फाइंड मोर वेंडर्स। देखिए Business का ना एक नियम है, लेकिन बहुत सारे लोगों को अधूरा नियम पता होता है। वो लोग कहते हैं my buyer should satisfy. Business का पूरा नियम ये कहता है my buyer should satisfy and my supplier should satisfy. If both are satisfy then I can grow my business. तो उसके लिए find more buyers, find more vendors, find more clients, find more suppliers और increase your online and offline visibility और प्रेजेंस। डिजिटल मार्केटिंग के जरिए, ऑफलाइन मार्केटिंग के जरिए अपने Business की प्रेजेंस को बढ़ाते रहें, क्योंकि मैंने कहा था अपने Business की इनकम का 80% री इन्वेस्ट करें। और जब आप 80% री इन्वेस्ट करेंगे और 20% अपने पास एज अ सैलरी, क्योंकि आप पहले भी काम कर रहे थे, सैलरी ले रहे थे, तो वो सैलरी के रूप में विड्रॉ करेंगे। आप जब ज़्यादा इन्वेस्ट करना शुरू करेंगे तो वो छोटी-छोटी इन्वेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट की तरह से एक अपार धन बन जाएगा, एक बहुत बड़े Business के रूप में, इंडस्ट्री के रूप में आप स्थापित हो जाएंगे। इसके लिए ज़रूरत है केवल और केवल सही तरीके से प्लानिंग करने की और प्लानिंग करने के बाद उसको एग्जीक्यूट करने की, और जब एग्जीक्यूशन में आ जाए ना तो री इन्वेस्ट करके ग्रोथ पॉसिबिलिटी तक पहुंचने की। फ्रेंड्स, मैंने अपने Business एक्सपीरियंस के आधार पर ना आप लोगों के लिए कोर्स डेवलप किया है, that is ROPE, result oriented programme for entrepreneur. आप जानते हैं कि मैं स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन का बिजनेस अब करता था तो बहुत स्मॉल स्केल से मैंने शुरू किया था और धीरे धीरे देखते ही देखते ये कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड बन गई और पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी और डीलरशिप शोरूम का नेटवर्क बन गया, एसोसिएट पार्टनर्स बन गए और हमने एक्सपोर्ट करना भी शुरू कर दिया। तो अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के आधार पर मैं आपको सिखाता हूं कि बिजनेस का एस्टेब्लिशमेंट से लेकर एक्सेलरेशन तक, मतलब ह्यूज ग्रोथ पॉसिबिलिटी तक कैसे पहुंचा जा सकता है। इसके लिए ये जो कोर्स है ना, ये हर उस बिजनेस ओनर के लिए इंपॉर्टेंट है जिसके लक्ष्य बड़े हैं, जिसके ध्येय बड़े हैं, जो अपार सफलता हासिल करना चाहता है। अगला ट्रेनिंग प्रोग्राम कब, कहां और किस शहर में है, इसकी जानकारी के लिए बोर्ड पर दिए हुए नंबर पर अभी कॉल करें और अगले ट्रेनिंग प्रोग्राम के लिए अपने आप को जरूर रजिस्टर करें। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं कि जिन लोगों के मन में होप है उन्हीं के लिए ये रोप है, रोप है तो होप है। इसके अलावा बिजनेस से संबंधित आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव video मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ, आपसे एक रिक्वेस्ट और कर रहा हूं कि बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। कमेंट करके इस video के बारे में आपको कैसा महसूस होता है जरूर मुझे बताएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।